आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे मेरा नाम एसे धान तक नहीं होता है इस टड़ी क्लोज पर आपका बहुत सवागत है एक और कॉंट्रवर्सी अब यह बड़ी अजीव गरिफ कॉंट्रवर्सी है और भाकें में यह कॉंट्रवर्सी है साउथ कोरिया में सेक्सिजम डेबेट शुरू हो गई है क्यों हम इस लेचर में जानेंगे तोड़ा अनकमफर्टेबल करने वाला लेचर है चानल को सबसे पहले सबस्क्राइब करो इंस्टा पर फॉलो करें टेलिग्राम पर हो और हमारा आप ज़रू डाउनलोड करो आज को सब्सक्राइब का उफर कर खतम हो चुका है बहुत अच्छा आपका रिस्पॉंस राख तो जाहिए आप डाउनलोड करिए कोर्सेश देखिए इफ यह इंटरसेट देन गो फर इट तो कॉंट्रोवर्सी यह है कि साउथ कोरियन कंपनीज और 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 और्गनाजेशन्स ने अपने एडवर्टाइजमेंट को हटाना शुरू कर दिया क्यों देखिए बहुत सारी कंप्रीज और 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 अपने अडवर्टाइजमेंट में कुछ ऐसा डाल दिया जो मिंस राइट और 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 अपसंद नहीं आया अब बेसिकली यह लोगों ने बोला कि ये तो हमारे private parts की photo है, small penis symbol, जो male के private parts होते हैं, उसकी photo है, तो ये किस तरीके का advertisement है, जो मर्दों को नीचा दिखा रहा है, अब इसी लिए ये controversy बहुत बड़ी हो गई, और South Korean companies ने जब बहुत ज़्यादा बवाल बढ़ा, तो इस advertisement को, campaign को हटाना शुरू कर दिया, gender rights group में वैसे बहुत बवाल रहता है, men and women rights group, दोनों आपस में भीड़े रहते हैं, women's rights group को कोई मौका चाहिए, और men's rights group को भी कोई मौका चाहिए, अब इनको मौका मिल गया, ये तो बोल रहे हैं, कि हमारे private part को अप इतना छोटा दिखा रहे हो, ये तो हमारी मर्दानगी पे उसमें emojis दिखाए गए हैं, अब उस emojis में हाथ है, अंगूठा है और index finger है, जो एक दूसरे की तरफ pinch कर रहे हैं, अब basically South Korea में इस symbol को, it is basically used to depict smaller sizes, ये emojis एक smaller size, छोटे size को represent करता है, बट वो define थोड़ी ना करता कि किस चीज का smaller size, लेकिन हुआ क्या कि एक और association ने, जो men's right group, अब ये local feminist group है, ये women's right group है, sorry men's बोल दिया, मैंने women's right group है, मैंने बताया ना, कि एक तरफ है आदमियों का right group, और एक तरफ है यहाँ पर और तो दोनों ही को बस मौका चाहिए, अब ये सब चली रहा था, कि यहाँ पर megalia करके, एक association है, हाला कि अब ये जाद active नहीं है, उसने इसी चीज़ को अपना logo बना लिया, तो वैसे ही आदमियों की organization को बड़ा दिमाग खराब हो रहता है, इस अब देखे, और एक women's right group organization ने इसको अपना logo बना लिया, और जादा mood बड़ी हो गई है, social media platform पे सको हर जगा शेयर किया जा रहा है, और यहाँ पर men's rights group यही बोल रहे हैं, कि यह तो बहुत दो controversial है, इसी साल South Korea को जो largest convenience store chain है GS25, उन्होंने sausages को दिखाना शुरू कर दिया, ठीक है, अब ये sausages आपको पता ही न, किस तरीके के होते हैं, कैसे लगते हैं, तो ये जो sausages थे, यहाँ पर men's rights group ने बोला, कि this is the small penis symbol, हमारे private parts को आप दिखा रहे हो, तो हम ये बिलकुल भी बरदास्त नहीं करेंगे, प्रोटेस्ट शुरू हो गई, जो headquarter है न, companies का CEO में, उसके सामने प्रोटेस्ट करना शुरू कर दिया, कि आप हमारा मजाग यहाँ पर बैटे हुए हो, और इतना ज्यादा बवाल बढ़ गया, कि इन companies को ये सब हटाना पड़ा, या awareness campaign के रूप इन्होंने चलाया था, लेकिन बाद में जो company, जो institution है, यहाँ पर R.O.P.A. लगा कि ये तो offensive है, तो हटाया इन्होंने, ऐसे एक और fried chicken chain है क्योचान, ज Siol Metropolitan Police है, उसको भी जो advertisement है, यह basically road safety campaign posters थे, और delete करने पड़े, बाद में modify करके इसको लगाया गया, अब सवाल ये है कि क्या वाकई में ये offensive है, जो इतना claim किया जा रहा है, देखिए, अब यहाँ पर यही बोला जा रहा है, कि जो ये group है, यहाँ पर कोई controversy ही नहीं है, जबर Siol Eland FC Joha का football club है, उनको भी mafia माँगनी पड़ी, क्योंकि उन्होंने ये hand symbol, जहाँ पर है hand symbol देखेगा, आपको mafia माँगनी पड़ेगी, इस तरीके का भी हिसाब के ताख चल रहा है, आप ये समझेए, कि अगर आप original poster को देखे हैं, तो आपको बहुत ही ध्यान से देखना प पतली पतली जिससे आप noodle pick करते हैं, उसमें भी complainant ने यहीं बोला कि ये तो finger, it actually took the shape of the finger, hand gesture का, जिसने हमको जहाँ पर ये hand gesture, मतलब small size, जहाँ पर ये hand gesture नजर आएगा, ये rights group active हो जाता है, तो controversy देखनी पड़ती है, आप ये actually controversy ही नहीं, दूसरी चीज़ ये है कि एक तो employment opportunities अब धीमे-धीमे कम हो रही है, socio-economic status जो है, वो धीरे-धीरे increase हो रहा है, ठीक है, मतलब जो discontent है, socio-economic status का, वो increase हो रहा है, यहाँ पर researchers नहीं ये notice किया है, कि anti-feminist sentiments धीमे-धीमे बढ़ रहे हैं, मतलब लोग जो है, वो औरतों को आगे बढ़ना नहीं चाह रहे हैं, 2015 में मर्स outbreak हुआ, तो दो औरतों को हुआ है, यह कोरिया आई, इन्होंने quarantine होने से मना कर दिया, तो इनको इतना जदा criticize किया गया, इतना पूरी औरत जात पर हमला कर दिया गया, आप समझे, इन औरतों को kimchi bitches बोलना जाने लगा, कि यह औरते जो है, यही ऐसी औरतों के इस तरीके का, आप समझ रहे हैं कि यह anti-feminism South Korea में लगातार बढ़ता जा रहा है, South Korea में इस तरीके की problems नहीं नहीं है, कई बार companies को, individuals को target किया जाता है, problem यही South Korea में कि यह पीछे जा रहा है, ठीक है, औरतों को यहाँ पे, जो writers रुप है, they don't want कि औरते आगे बढ़े, 2017 में जब मून जाय इन आय, president बने वो Korea के, तब उन्होंने gender equality को काफी improve किया, काफी प्रोग्राम सलाई उन्होंने, salaries बढ़ाई, उसके बाद सरकारी subsidies दी, फ अब 2015 में जो local online feminist group है, Megalia, उसका जनम हो गया, उसने एक logo बना लिए, इनका जो logo था, उसने हाथ दिखाया with thumb and index finger, अब यही धिमा कराब हो गया है, rightist group का, यह बोल रहे हैं कि यह जान बूच के किया गया है, यह हमारे private part को छोटा दिखा रहे हैं, यह हमारे उपर यह पूरी मर्दजाद के उपल हमला है, और हम इसको बरदाश्त नहीं करेंगे, बहुत सारे आदमी यह मानते हैं, कि they have extreme feminist views, इस तरीके का, अभी साउथ कोरिया में research में यह पता चला है, कि इसी कही ना कही इनी groups की वज़े से, crime against women बढ़ता जा रहा है, intimate partner violence बढ़ती जा रही है, आप समझ सकते हैं कितनी खतरनाक चीज़ है, जो intimate moments होते हैं, partners के, उसमें भी हिंसा हो रही है, women अब online platform पे जा रही है, बता रही है वो, कि हमारा पीछा किया जाता है, हमको harass किया जाता है, हमको गालिया दी जाती है, हमको physically abuse किया जाता है, intimate moments में हमको film कर लिया जाता है, upload कर लिय होते हैं, यह है South Korea की सच्चाई, जिसको हम so called इतना developed मानते हैं, फिराल यह controversy थी और यह बढ़ती ही जा रही है, देखेंग आगे क्या होता है, जैसा कि मैंने बताया कि courses आते हैं, और description comment box में आपका link दिया हुआ है, जरूर उसको click करिए, courses available करिए, offers limited period के लिए, देज़े सि